आई होब आपको यह आज के टेप सेंट ट्रिक बहुत पसंद आएंगे क्योंकि हमाई रोज मर रहा कि हमाई लाइफ में हमारे कीचे में बहुत से चीज़े होती है जिसे हम यूज करके अपना काम चला सकते हैं तो जैसे यह बनाना है काफी पग गया था और यह से क्यों खान अच्छे से उसका जो भी वाइट पोशन है ना उधर कूल करके उसको अराम से पोस को सारे चारो और उसको लगा दीजिए फिर इसके बाद जो भी आपकी पास बीन लिक्विट सलूशन हो जो भी हो उससे आप कपड़े में लगा के अराम से से पोस देजिए और यह बहुत क्लीन हो जाता है इसे ना बहुत साफ दिखाई देता है चुला हमारा क्योंकि यह ना बहुत काम आती है यह मैंने लिया था एक पैरसीटमॉल और इसके मैंने दो तीन गोली में डाल रिखी है तो यहां पर देखिए जो हमारा फ्राइपेन होते है पीछी के जो तला होता है ऐसी जल जाता है शायद आप लूंग के घर में जल जाता है तो यहां प को एसे करके दिखा रही हूं आप देखिए इससे ना बहुत क्लीन हो जाता है आपके लिए ना यह जो ट्रे कहना है बहुत काम आएगी हर घरों में काम आएगी तो प्लीज इसे जरूर आप लोग भी से एक बार अपनाएगा आप लोग एक बार इसको यूस करिए तो आप आप लुदे में यह ही आपको दिखा थी देखे कितना साफ हो गया है क्योंकि जो मैडिसन होती जोटी है उससे ना बहुत चीजे मारे बहुत से चलीन हो जाते हैं आप लोगों के घरों में भी होता होगो चाय बननी के बात ऐसी चन नी में चाय पती रहती हो या तो आप इ इसे यूस करते होंगे इसे री यूस कर लेते होंगे किसी चीज में किसो और चीजों में तो यहां पैने में आपको बता दी उसको आप पानी साराम से दो दीजी के इसका दूद सारा निकाल दीजिए जितना भी दूद का मटेरियल अगर इसमें होगा तो क्योंकि दूद ना तो आप एक बाकिट में इसको रख दीजे यह बहुत अच्छी खाद होती पेर बादो के लिए और आपके बहुत काम क्योंकि चाय पती भी यूज़ जाएगी पेर पादो के लिए भी अच्छी खाद बनती है बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा जो लेसन होता है ना कीचन में दीजे तो आपको बस दिखा रहा हो कि मैंने साबुत ब्यू डाला है इसे कोई फरक नहीं को बता है आप इसे सील टाइट कर दीजी और इसको रख दीजे ना फ्रीज में यकीन मानेए न आपका लेसिन कभी खराब नहीं होगा तो कि फ्रीज में रखने के बाद आपका बहुत चल जाता है आराम से इसमें कोई फंकस कुछ भी नहीं खराब होता ही और यह हमारे घर में हर किसी के घर में यह लोग फ्रीज में जरूर रखते होंगे जिनको पता हुगा एक्सपाईरी मैडिसन न बहुत यूसफुल होती है उसका एक और बहुत सारी गुस्थ में इसके प्योग होते है उनमें से इक प्योग होता है ये नगेपेशन होते हैं आपको भी डिफर्ण टाइप के मैडिसन ले लिजिए या एक भी या तो आप इसको डाल दीजी या ऐसी डाल दीजीए वैसे भी परसित-घी से ना आख लोग जाते क्या हमाई बॉडि में जब आप जा आराम से गुल जाती है तो यहां पेना जो यह पानी कर सलूशन में बना रही हो ना ये सपेशलि में बनारी हूं बढ़ता है तो यह बना इना पेर पादों में बहुत अच्छी ग्रॉथ आती यहां जी इससे ना पेर पादों में जो पेर पादों अच्छी से ग्रोथ नहीं कर पाते रिखfun आप उसमें फोड़ा-थोड़ा दीज़ी बहुत रहता तो यह सब बहुत पेर पादों आपने हम अपनी हैं अपनी घर करते हैं किता बाम सालों आती तो लिए स्क्राइब परणों पानी मिला पें चीनी मिला इती यह एक चमल और उसमें अपना हाँ्ट बोलो जब आप मिर्ची का टने के अवार शारी मिलता हैं, सारी इसमें जलन पूरी हट जाती है। बड़ आप प्रॉपर दूद डालोगे ना तो आपकी मम्मी जुरू टांटेगी आपको क्योंकि मेरी मम्मी तो बहुत डांती थी जब मैं अपने घर पर करती थी ये काम तो तो इसलिए आप दूद में थोड़ा पानी जुरू मिलाएगा अब बारी है बिस्किट की सबके घरों में ये प्रॉब्लम होती है कि ना बिस्किट ना सील जाते हैं और वो सीले बिस्किट को सिर्क हाए नहीं जाते तो अब ना वो सीले बिस्किट को हम दोबारा से ना वही क्रंची लाने के लिए ना सबसे पहले आप पैन लीजिएगा उ उसे ज्यादा हाई उसमें फ्लेमम रखेने तो बिस्कित' जिल जाएंगे तो इसके बाद आप रखे अलुवणियूम फईल जो सब करू में होती है तो आप उसमें रख दीजिए उसमें रख दीजिए एकएकर की सारे बिस्कित की त्युक्त बिक नहीं होए हैं तो वह दूर कुरकुरे हो जाते हैं क्योंकि उनमें वो अगर अगर आप हाई लिप्ले में रखेंगे तो इसके जल जाएंगे बड़ आप इसको यह अली ट्रिक भी जरू अपनाएगा क्योंकि इसे ना सारे जो बिस्कित है ना उनका क्रंची ने फिर से वापस आ जाता है और वो फिर से जरूर यह आपको कभी नहीं बताती क्योंकि जो मैं करती हूं मैं वही चीज आपको दिखा रही हूं देखिए कितने क्रिस्पी हो रहे हैं अराम से टूट जा रहे हैं क्रंची नेस वापस आ गया लास्ट है हमारी घरों में जो नमक दानी होते हैं जिसमें नमक रखते हैं तो प्लीज उसमें आपने क्या करिए थोड़ा से जो चावल होते हैं जो राइस के दाने होते हैं उनको आप एक कॉटन वाले कपड़े में जिससे की वो आराम से दिखे जिससे ऐसा कपड़ा होना चाहिए उसमें आप पोटली बात के आप उसको नमक दानी के अंदर रख जीजिए इसे यह होता है ना कि जो राइस होता है न सार प्रहर अभशीन अब्सरा कर लेता है और नमक दानि में मैं ब्हुत बाता हैं यह मैं अपनाती तो आप भी अपनाए इसंपने घर पर तो आपको भी फायदा होगा अगर आपको आज के वीडियो थोट़ा सा बेचा लगए तो प्लीज चैनल को जरू लाइक करके जाएगा सुस्क्राइब करके जाएगा कमेंट करके जाएगा और मैं आगे भी अच्छे वीडियो आपको देते रहूंगी